One, two, three, come on!
Hello everyone, active class YouTube channel में आपका स्वागत है। आज का जो डिस्कशन टॉपिक है difference between Vernier Calliper and Micrometer. Friends, आज हम जानेंगे what is working principle of Vernier Calliper and Micrometer, उसके बाद जानेंगे uses of Vernier Calliper and Micrometer, and उसके बाद जानेंगे type of Vernier Calliper and Micrometer, and उसके बाद जानेंगे least count of Vernier Calliper and Micrometer. Friends, जो भी लोग Quality and प्रोडक्शन department में काम करना चाहते हैं या काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए यह video बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, इस video को लास्ट तक ज़रूर देखें, यह आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं और जानते हैं, आइए जानते हैं difference between Vernier Calliper and Micrometer. पहला पॉइंट है working principle of Vernier Calliper. Vernier Calliper किस प्रिंसिपल पे काम करता है? Vernier Calliper जो है डिफरेंस बिटवीन टू स्केल की प्रिंसिपल पे काम करता है। टू स्केल का मतलब हुआ main scale and vernier scale के जो डिफरेंस है उसके प्रिंसिपल पे काम करता है। फ्रेंड्स, इसी तरह आइए जानते हैं कि Micrometer किस प्रिंसिपल पे काम करता है। Micrometer का जो Working principle है नट एंड स्क्रू के प्रिंसिपल पे काम करता है। फ्रेंड्स, इसी तरह आइए जानते हैं uses of Vernier Calliper and Micrometer. सबसे पहले हम जानते हैं कि Vernier Calliper का यूजेस क्या है। Vernier Calliper का हम यूज़ करते हैं to measures thickness, depth, OD यानी आउटर डाया, आईडी यानी internal dia and height. Vernier Calliper की हेल्प से हम इन सारे डायमेंशन को मेजर करते हैं। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं यूजेस ऑफ Micrometer. Micrometer का यूज़ हम किस लिए करते हैं? फ्रेंड्स, Micrometer का यूज़ हम करते हैं टू मेजर, मेजर करने के लिए थिकनेस एंड ओडी यानी आउटर डाया। फ्रेंड्स, Micrometer की हेल्प से हम किसी भी पार्ट के थिकनेस को और ओडी को मेजर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आइए एग्जांपल से समझते हैं। सपोज हमारे पास मार्कर का एक कैप है और हमारे पास जो इंस्ट्रूमेंट है वो Vernier Calliper है। आइए जानते हैं कि Vernier Calliper की हेल्प से कौन-कौन सी डायमेंशन मेजर कर सकते हैं। सबसे पहले Vernier Calliper की हेल्प से हम इसकी आउटर डाया को चेक कर सकते हैं, जिसे हम आईडी कहते हैं, इंटरनल डाया, जो अंदर का एरिया है उसे भी हम मेज़र कर सकते हैं। और इसकी जो हाइट है Vernier Calliper से इसके हम हाइट को मेज़र कर सकते हैं। और क्या मेज़र कर सकते हैं? हाँ, और इसकी जो डेप्थ है Vernier Calliper से हम इसकी डेप्थ को भी मेज़र कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, आइए अब Micrometer के बारे में एग्जांपल समझते हैं। हम सेम एग्जांपल लेते हैं। हमने क्या करा, Micrometer लिया और Micrometer से इस कैप की डायमेंशन को मेज़र करनी है। तो इस कैप के कितने डायमेंशन को हम मेज़र कर सकते हैं Micrometer की हेल्प से? फ्रेंड्स, Micrometer की हेल्प से इस कैप में हम सिर्फ ओडी चेक कर सकते हैं, जिसे हम आउटर डाया कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं तीसरा पॉइंट है types of Vernier Calliper and Micrometer. अब हम जानते हैं कि Vernier Calliper कितने तरह के होते हैं। Vernier Calliper जो है दो तरह के होते हैं। एक होता है manual Vernier Calliper, manual और जो दूसरा होता है डिजिटल। फ्रेंड्स, उसी तरह ये जानते हैं कि Micrometer कितने तरह के होते हैं। Micrometer फ्रेंड्स, Micrometer भी दो तरह के होते हैं। Micrometer भी दो तरह के होते हैं, एक होता है मैनुअल और दूसरा होता है डिजिटल। ओके फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि Vernier Calliper दो तरह के होते हैं, मैनुअल एंड डिजिटल। उसी तरह Micrometer भी दो तरह के होते हैं, मैनुअल एंड डिजिटल। आइए जानते हैं कि लीस्ट काउंट क्या होता है मैनुअल Vernier Calliper का और डिजिटल Vernier Calliper का। सबसे पहले लीस्ट काउंट होता क्या है उसे जान लें। लीस्ट काउंट होता है minimum measurement capacity of instrument, that is called least count. Friends, least count हम उसे कहते हैं जब हम किसी भी इंस्ट्रूमेंट से किसी भी पार्ट को कम से कम कितना तक चेक कर सकते हैं, उसे हम लीस्ट काउंट कहते हैं। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं मैनुअल Vernier Calliper का लीस्ट काउंट क्या होता है। फ्रेंड्स, मैनुअल Vernier Calliper का लीस्ट काउंट होता है 0.02 mm। इसे हम 20 माइक्रोन भी कहते हैं। डिजिटल Vernier Calliper का लीस्ट काउंट होता है 0.01 M.M यानी 10 माइक्रोन। माइक्रोन को हम म्यू से डिनोट करते हैं। फ्रेंड्स, आइए उसी तरह जानते हैं मैनुअल Micrometer का लीस्ट काउंट क्या होता है। 0.01 mm, 0.01 M.M को हम 10 माइक्रोन कहते हैं। और डिजिटल Micrometer का जो लीस्ट काउंट होता है 0.001 M.M यानी 1 माइक्रोन। जो डिजिटल Micrometer है उसकी जो कैपेसिटी होती है 1 माइक्रोन तक वो मेज़र कर सकता है, और मैनुअल जो Micrometer होता है वो 10 माइक्रोन तक मेज़र कर सकता है। फ्रेंड्स, आज आपने सीखा working principle of Vernier Calliper and Micrometer, और उसके बाद आपने सीखा uses of Vernier Calliper and Micrometer, और आपने सीखा types of Vernier Calliper and Micrometer, और आपने सीखा कि least count of Vernier Calliper and Micrometer, least count क्या होते हैं Vernier Calliper और Micrometer के। दोस्तों, ये video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है और नई video बनाने में हेल्प करती है। फ्रेंड्स, अगर ये video पसंद आई लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, have a nice day.